आज फिर एक बार आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए आपका एक बहुत ही अच्छा वीडियो जो आपका टाइम सेव करेगा। क्या नाम है वीडियो का? Cognito Forms Submission ko MySQL में सेव करें। आज सिखाऊंगा कि कैसे जो भी आपके पास फॉर्म सबमिशन की हेल्प से डिटेल्स आ रही हैं उन्हें आप ऑटोमेटिकली आपके MySQL के अंदर उनकी डिटेल्स को ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने form submission application Cognito Forms का यूज किया है। आप Google Forms, Typeform, Jotform वगैरह वगैरह का भी यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो क्या होगा जब हम ऑटोमेट कर देंगे Cognito Forms को MySQL से, जैसे ही कोई भी यूजर हमारे बिजनेस से रिलेटेड जो फॉर्म बनाया है हमने कॉग्निटो फॉर्म, उसमें इंटरेस्टेड होगा तो वो उस फॉर्म को फिल करेगा, उसमें अपनी डिटेल्स ऐड करेगा, तो फॉर्म सबमिट करेगा। फॉर्म सबमिट हुआ, बस ऑटोमेटिकली उस फॉर्म की डिटेल, सारी की सारी डिटेल सेव हो जाएंगी आपके MySQL के अंदर। जब भी आपको उसकी डिटेल्स की जरूरत पड़ेगी आप जाएंगे अपने MySQL में और डिटेल्स कलेक्ट कर लेंगे। और बेस्ट पार्ट तो ये है कि आपको इस automation को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स या फिर प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। हेल्प लगेगी तो बस एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect। क्यों लगेगी? क्योंकि दोनों ही डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशंस हैं और दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। और कनेक्शन बनाना काम है Pabbly Connect का, अलग-अलग तरह के एप्लीकेशंस को आपस में जोड़ देता है, that's why इसका नाम Pabbly Connect है। और 850 प्लस ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिनको Pabbly Connect integrate कर सकता है। ऊपर से आप Pabbly Connect को एक फ्री सॉफ्टवेयर कह सकते हैं क्योंकि 100 टास्क मंथली के फ्री देता है, फ्री में अकाउंट भी बना सकता है। तो फिर देर किस बात की, आइए मेरे साथ, मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी इस automation को सेट करके अपना टाइम एंड मनी दोनों सेव कर सकते हैं, because time is equals to money. Okay, so पूरी प्रोसेस बताने वाला हूं, कहां क्या करना है कहां क्या नहीं, अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा हमारा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस now पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। ओके, जब डैशबोर्ड ओपन होगा तो राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन भी आएगा जिसका नाम होगा क्रिएट वर्कफ्लो। हमें उस ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपने वर्कफ्लो को एक जो है हमें नाम दे देना है। ओके, सो अभी ये लोड हो गया और आगे ऑप्शन क्रिएट किया। और अभी मैं नाम दे देता हूँ Cognito Forms to MySQL। Okay, create पे क्लिक करूँगा और नाम दे दूंगा। ओके, सो मेरे वर्कफ्लो का नाम हो गया Cognito Forms to MySQL। आप अगर कुछ और नाम देना चाहते हैं तो आप वो नाम भी दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ आपको कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो।
टॉपिक क्या है, हम चाहते हैं कि हमारे कॉग्निटो फॉर्म के फॉर्म को जब भी कोई यूज़र फिल करे तो ऑटोमेटिकली वो यूज़र की डिटेल्स जो भी उसने फिल करी है अपने कॉग्निटो फॉर्म में वो हमारे MySQL में एज अ न्यूरो ऐड हो जाए। सो ऐसा करने के लिए हम फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज़ कर लेंगे हमारे कॉग्निटो फॉर्म्स को। सर्च किया, चूज़ कर लिया, देन ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू एंट्री को। Then Pabbly Connect ने दिया है जो वेबहुक यूआरएल उसको कॉपी करेंगे और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस की हेल्प से इंटीग्रेट कर देंगे अपने कॉग्निटो फॉर्म्स को pabbly कनेक्ट से। तो ये है मेरे कॉग्निटो फॉर्म्स का डैशबोर्ड। जैसा कि आप देख रहे हैं एक, एक ही फॉर्म क्रिएट किया है मैंने जिसका नाम है सब्सक्राइबर फॉर्म। और मैं, और मैं इसी फॉर्म को चाहता हूँ जब भी जो यूज़र हैं वो फिल करें इसे तो उनकी डिटेल्स मेरे MySQL में ऐड हो जाएँ। तो इसके लिए मुझे इस फॉर्म को इंटीग्रेट करना होगा। इंटीग्रेट करने के लिए मुझे इस फॉर्म के बिल्ड पे क्लिक करना होगा। बिल्ड करूँगा मैं इसे। देन इसके बाद जैसा कि आप देख पाएंगे इस फॉर्म में मैंने first name, last name, email, phone number मांगा है। आप अगर और भी फील्ड्स ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। देन इस फॉर्म को इंटीग्रेट अगर मुझे करना है तो मुझे क्लिक करना होगा सबमिशन सेटिंग्स पे। देन नीचे स्क्रॉल करूँगा, सबमिशन सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं post JSON data to website लिखा हुआ है। ओके, जेसन वेब, एक सेकंड दीजिएगा आप मुझे। ये आपके JSON post, post JSON data to a website जो है इसको आपको ऑन रखना है, है ना। इसको मैं ऑन कर लेता हूँ पहले, एक सेकंड दीजिएगा मुझे।
ओके, सो यहाँ पे मैंने क्या किया, अपना दूसरा अकाउंट जो है लॉगिन कर लिया है क्योंकि वो जो मेरा फर्स्ट वाला था उसका सब्सक्रिप्शन ओवर हो गया था, इसका लेफ्ट है अभी। सो इसके अंदर भी एक सब्सक्राइबर फॉर्म मैंने क्रिएट किया है, मैं इसको इंटीग्रेट कर देता हूँ। ओके, ये भी सेम वैसा ही है, name, last name, email, phone number. Okay, so जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने क्लिक किया था जब सबमिशन सेटिंग्स पे, तो मैं जब post JSON data to a website पे को ऑन कर रहा था तो वो मेरा सब्सक्रिप्शन ओवर बता रहा था, दैट्स वाई मैंने दूसरा अकाउंट लॉगिन किया। तो यहाँ पे ये ऑन है, आपको क्लिक करना है post JSON data to a website पे। देन यहाँ पे सबमिट एंट्री एंड पॉइंट जो है, यहाँ पे आपको जो pabbly कनेक्ट ने वेबहुक यूआरएल दिया है उसको कॉपी करना है सिंपली और यहाँ पे आके पेस्ट कर देना है, ठीक है। देन क्लिक करना है सेव पे। ओके, सेव पे क्लिक करने के बाद जो है आपका कनेक्शन इस फॉर्म के साथ हो जाएगा, जो कि हो गया है। और यहाँ पे शो हो रहा है waiting for webhook response, means अभी जब भी उस फॉर्म को कोई फिल करेगा तो pabbly कनेक्ट तुरंत उसका डेटा कैप्चर कर लेगा। चलिए करके देखते हैं, पब्लिश करता हूँ और इसकी जो लिंक है मैं उसको कॉपी करके एक न्यू टैब में ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक न्यू टैब में ओपन कर लिया है फॉर्म। अब मैं यहाँ पे एक यूज़र बन के इस फॉर्म को फिल करूँगा, ठीक है। मान लीजिए कि मेरा नाम जो है वो है डेनियल्स जो, ठीक है, और जो मेरा ईमेल एड्रेस है वो है डेनियल्स जो zero nine zero eight the rate Gmail dot com और जो मेरा फ़ोन नंबर है वो है ये, ठीक है। ओके, फॉर्म को कर देता हूँ मैं सबमिट, ठीक है। फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया। चल के चेक करते हैं pabbly कनेक्ट के पास तुरंत डेटा कैप्चर हो गया। जैसा कि आप देख रहे हैं रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है, जैसा कि मैंने नाम फिल किया था डेनियल्स लास्ट नेम जो, email address, phone number, सारी डिटेल्स एकदम सेम है, कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो अब मैं चाहता हूँ कि ये जो डिटेल्स आई हैं इन डिटेल्स को मेरा pabbly कनेक्ट ऑटोमेटिकली सेव कर दे मेरे MySQL में। ओके, सो ऐसा ऑर्डर देने के लिए मुझे क्या करना होगा, सेकंड एंड लास्ट एप्लीकेशन अपनी चूज़ करनी होगी MySQL। ओके, सर्च किया और चूज़ कर लिया MySQL को, ठीक है। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा इंसर्ट रो को, क्योंकि मैं डेटा इंसर्ट करना चाहता हूँ एक न्यू रो में। देन कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। देन ये मुझसे डेटाबेस यूज़र नेम पासवर्ड मांगेगा, तो आप अपने MySQL का डेटाबेस यूज़र नेम पासवर्ड डाल दीजिएगा। होस्ट मैं बता देता हूँ आपको, आप जाएंगे अपने MySQL पे और जो आपकी लिंक है pabbly से लेके डॉट कॉम तक, ये आपकी होस्ट लिंक है, यहाँ पे आपको इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। और डेटाबेस, यहाँ पे आपको अपना डेटाबेस डाल देना है। देन पोर्ट क्या होता है आ, मैं बता देता हूँ। आप जाएंगे जब अपने MySQL पे तो यहाँ पे जो नंबर होगा ना आपकी लिंक के बाद थ्री थ्री ज़ीरो सिक्स, ये मेरा पोर्ट है। आपका जो नंबर होगा वो नंबर आप यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर दीजिएगा, ठीक है, है ना। मैं पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूँगा, दोबारा से यहाँ पे कनेक्शन नहीं करूँगा। सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे क्लिक करके सेव पे क्लिक कर दूंगा। तो मेरा जैसा कि आप देख रहे हैं MySQL सक्सेसफुली कनेक्टेड है pabbly कनेक्ट से। कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे मुझसे पूछ रहा है सर टेबल नेम कौन सी है। ओके, सो मेरी जो टेबल है उसका नाम है कस्टमर डेटा। ओके, सो यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कस्टमर डेटा नाम की जो है टेबल है कि नहीं है। ओके, सो जैसा कि आप देख रहे हैं कस्टमर डेटा नाम की टेबल यहाँ पे मेरे सामने, इसको मैं चूज़ कर लूँगा क्योंकि ये जो टेबल है जिसके अंदर मैं चाहता हूँ डेटा ऐड हो उसका नाम है कस्टमर डेटा। सो मैंने यहाँ पर उसको चूज़ कर लिया। देन ये मुझसे मांग रहा है ID, name, email, mobile. Okay, so ID, name, email, mobile मुझे यहाँ पे डाल देना है। आईडी मैं सबसे पहले डाल देता हूँ। ये सारी डिटेल्स मुझे कहाँ से मिलेंगी, ये रहा ईमेल, ये रहा फ़ोन नंबर, ये रहा नेम, फर्स्ट नेम, है ना, और ये रही फॉर्म आईडी। ओके, सो यहाँ पे आईडी भी हमारे पास सारी डिटेल्स हैं। ओके, सो यहाँ पे मैं आईडी सबसे पहले डाल देता हूँ। ऐसा करने के लिए वहाँ का डेटा यहाँ ऐड करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग, है ना। कैसे करेंगे, ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आ गया कॉग्निटो फॉर्म्स का, क्लिक किया कॉग्निटो फॉर्म्स पे आईडी जो है ये रही हमारी फॉर्म आईडी, क्लिक करके हमने इसको यहाँ पे ऐड कर दिया। सिंपल, इसी को कहते हैं हम मैपिंग। ओके, जितना ईजी है उतना ही इंपॉर्टेंट भी है, है ना, क्योंकि अगर आप मैप नहीं करेंगे डेटा तो आपकी जो फील्ड्स हैं वो ऑटोमेटिकली फिल नहीं होंगी और जो आप मैनुअली लिख देंगे वो ही सेम टू सेम रहेगा एज इट इज़ हमेशा। ओके, इसलिए मैप करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। नेम इसी तरह से मैं मैप कर दूंगा, जो जो चीज़ें मैं मैप कर रहा हूँ आप भी वो पूरी चीज़ें मैप कीजिएगा, ठीक है। नेम फॉर डेनियल्स, then space दे के जो है लास्ट नेम जो, ठीक है, मैप कर दिया, ठीक है। ईमेल इसी तरह से मैप कर दूंगा, ठीक है। नीचे आया, ये रहा ईमेल, क्लिक किया ईमेल पे मैप कर दिया, सिंपल। मोबाइल नंबर इसी तरह से मैप कर दूंगा, ये रहा mobile number, phone number click करके मैप कर दिया, सिंपल। देन अब सिंपली मैं क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो सक्सेसफुली यहाँ पे एक न्यू रो के अंदर डेटा ऐड हो जाएगा, किसका, डेनियल्स जो का, जहाँ पे ईमेल होगा, मोबाइल नंबर होगा, है ना, और आईडी होगी, ठीक है। तो मैं आ जाता हूँ और क्लिक करता हूँ save and send test request पे। <clears throat> Save and send test request पे क्लिक करने के बाद रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया सक्सेसफुली। चल के चेक करते हैं हमारे MySQL के अंदर कि वहाँ पे जो है आ, हुआ है कि नहीं डेटा ऐड। तो अभी तक तो मुझे नहीं दिख रहा है यहाँ पे डेटा, है ना। रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार अपनी MySQL की टेबल को। देन डेफिनेटली जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सबसे ऊपर डेनियल्स जो के नाम से जिनका ईमेल एड्रेस है डेनियल्स जो zero nine zero at the rate Gmail dot com, जिनका फ़ोन नंबर ये है, उनकी डिटेल्स यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो गई हैं। ओके, सो इनकी प्रेजेंस बता रही है, इस डिटेल की प्रेजेंस बता रही है कि हमने हमारा automation सेट कर दिया सक्सेसफुली। जस्ट अब हमें सेव पे क्लिक करना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब हमारा पूरा काम सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर? अब जब भी हमारे कॉग्निटो फॉर्म्स में कोई न्यू एंट्री होगी तो उस एंट्री करने वाले का सारा डेटा हमारे MySQL में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। हमारे इन्वॉल्वमेंट की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जो पूरी प्रोसेस हमने अभी करी है ये ऑटोमेटिकली चलती रहेगी जीवन भर जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है, ठीक है, है ना। हमें अब कुछ भी नहीं करना। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, pabbly कनेक्ट की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर pabbly कनेक्ट की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.